रीवा के S.F. मैदान में नौवी बैटालियन एक बार फिर परेड करती नज़र आएगी कुरूना काल में बंद हो गई थी परेड पुलिस कर्मी एक बार फिर फिर नज़र आएंगे हफते में दो दिन शुकरवार और मंगलवार को होगी परेड भुपाल के पुलिस मुख्याले से इस संब्ध में आदेश पहुचे रीवा कुरोना वाइरस संक्रमन काल से बंद परेड आज से हुई परारम रीवा के S.F. मैदान में हफते में दो दिन शुकरवार और मंगलवार को नियमित रूप से होगी परेड दोबारा परेड परारम होने से कुछ पुलिस करमी जो अनफिट हो गए थे जिनके पेट निकलाए थे वह भी सिग्र फिट हो जाएंगे ऐसा उच्च अधिकारी भी मानते हैं पुलिस के लिए परेड एक अति आवश्चक चीज है पुलिस के जीवन का परेड का काफी महत्व है परेड करके पुलिस करमी स्वास्त रहते हैं लगातार फिट रहते हैं यह उनके लिए सबसे जरूरी है क्योंकि सबसे ज़ादा दोड़ भाग पुलिस करमी ही करते हैं कब उनको कहां पर जाना पड़े, कभी पानी में, कभी धूप में, कभी रात के अंधेरे में लगातार चलना पड़ता है अगर परेड नहीं करेंगे तो पुलिस कर्मी फिट नहीं रहेंगे ऐसा उच्च अधिकारी भी मानते हैं पिछले कई वर्जों से कोरोना वायरस संक्रमरकाल के चलते इस पर रोक लगा दी गई थी लगभग तीन साल के आसपास परेड बंद रही जिसके चलते कई पुलिस कर्मियों के पेट भी बाहर आ गए थे अब जब कोरोना संक्रते सरकार पूरी तरीके से उबर गई है कोरोना संक्रत लगभग पूरी तरीके से खत्म हो गया है उसके बाद सरकार ने एक बार फिर नर्न लिया जिस तरीके से परेड होती थी ठेक उसी तर्ज पर एक बार दुबारा परेड प्रारम कर दी जाए पुलिस में खैले के आदेश से कुरोना काल में परेड बंद थी और अब कुरोना की स्थिती लगभगनी अन्तित है तो पुलिस में खैले से आदेश में यहने ने लिया गया कि आज से प्रतेख सुक्रवार और मंगलवार को जैसे पहले परेड होती थी वो चालू होगी जिसका आज से प्रारम किया गया है कि एक्शुली में लगबग डेड़ साल बंद रही परेड और परेड पुलिस की जीवन का महतवपूर अंग है और निश्री तोर पर जो आप कह रहे हैं सही कह रहे हैं उसी को सुधार किया जाएगा सुधार किया जाएगा नई और तादातरीन खबरों से जुले रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन बड़़ए और देखते रहे हैं न्यूस नेटमर्क तोरे हैं